वर्सेस वेनिस के बीच में होने वाले मैच के बारे में बात करने वाले इस मैच में आपको कौन सा बल्लेबाज बेशक रन्स बना के देगा, बॉलिंग से विकेट लेके देगा, एक एक प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊँगा जिसका आप नाम भी नहीं देख जानते होगे, ताकि आगे कोई भी आपको दूसरी वीडियोस को देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है इस वीडियो का अगर आपने पूरा देख लिया शुरू से लेकर के आखिरी तक का तो। तो बस आप चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपको फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना, ताकि आगे आने वाली वीडियोस का आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। और उसके लिए आपको करना पड़ेगा बेल नोटिफिकेशन को ऑन, ताकि आगे कोई भी वीडियोस आए उसका सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। उसके अलावा अगर आपको टॉस हो जाने के बाद लाइनअप आ जाने के बाद हमारी फाइव टीम एंड कॉम्बिनेशन चाहिए हो, जिस टीम से आप खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाने वाले हो, तो फिर आपको है Telegram Channel पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पे ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। Telegram Channel पर फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा लोग पहले ही से फ्री में ज्वाइन है। आपको करना कुछ भी नहीं है, जिस वीडियो को देख रहे हो आप तो उसके टाइटल के ऊपर टच करोगे, डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, सबसे ऊपर आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। इस लिंक के ऊपर टच करके Telegram Channel पर पहुंच जाओगे, नीचे ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर लेना। Telegram Channel को और ज्वाइन होना आपके लिए मस्त पिक होने वाला है। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा तो, क्योंकि वहीं पे मैं अपनी फाइव टीम पूरे ग्यारह प्लेयर्स पूरे कैमरास का सभी चीजों के साथ शेयर कर देता हूँ। यहाँ से सबसे पहले बात कर लेते हैं कौन सी टीम मैच जीत सकती है। यकीन मानो अगर आपका ये प्रेडिक्शन सही हो गया तो 70 परसेंट कॉन्टेस्ट आप ऐसे ही ऑन कर सकते हो। वेनिस की टीम बहुत ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग थी आखिरी सीजन के अंदर, लेकिन इस सीजन के अंदर कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस करके दे नहीं पा रहे हैं। आखिरी के पांच मैचेस में से एक मैच जीत करके आ रही है और चारों मैचेस अपने हार करके आ रही है। वहीं सामने जो बोलोगना की टीम है आखिरी के पांच मैचेस में से तीन मैचेस जीत करके आ रही है और दो मैचेस हार करके आ रही है। ये पूरा देखने के बावजूद भी मैं आपको एक चीज़ कहूँगा कि किसी भी टीम के ऊपर भरोसा मत करना, कोई भी टीम मैच जीत सकती है ये मैच। इसीलिए मैं आपको कहूँगा प्लेयर्स के ऊपर आप ज़्यादा एनालिसिस करना एज के ऊपर कौन सी टीम मैच जीतेगी इस चीज़ के ऊपर। आगे आप बात कर लेते हैं अपने पिच रिपोर्ट की, जो कि जीएल यानी कि ग्रैंड लीग के यूजर्स के लिए बहुत ज़रूरी है। ये जो मैच होने वाला है ये आपको देखने को मिलने वाला है, आ, यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है बोलोगना के ओवल के मैदान के ऊपर। यहाँ पे आपको 113 रन के एवरेज स्कोर आखिरी के पांच मैचेस में देखने को मिला हुआ है, यानी कि कहीं ना कहीं आपको हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिलने वाला है। बात करें एक एक प्लेयर के एनालिसिस पे तो एम सरफराज जो कि आखिरी के कुछ मैचेस में बोलोगना की टीम की ओर से इस समय जो है कैप वीसी कैप बना हुआ है और अपनी टीम के लिए कैप्टनसी के लिए कभी सभी लोग अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। और बल्लेबाज में भी तीसरे नंबर पे आ जाएगा। शुरू के मैचेस में ओपनिंग कर रहा था, आखिरी के कुछ मैचेस में ओपनिंग के लिए या फिर तीसरे पे आ रहा है। विकेट कीपिंग से भी आपको पॉइंट्स दिला के जाएगा, यही रीजन है कि मैं यहाँ पे कोई रिस्क नहीं ले रहा हूँ। बाकी रिकॉर्ड जो है शरीफ अहमद और बलविंदर सिंह दोनों का काफ़ी अच्छा। बलविंदर सिंह को आप खिलाया नहीं जा रहा है, शरीफ अहमद ने इस सीजन में कोई ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया नहीं है। बाकी रिकॉर्ड इन दोनों का काफ़ी अच्छा देखने को मिला हुआ है। बल्लेबाजी ऑप्शन बात करें अलामीन मियाँ, बहुत कम लोग इसके बारे में जानते थे। मैंने आपसे कहा था कि बल्लेबाजी के साथ साथ ये आपको गेंदबाजी से भी अच्छा परफॉर्मेंस करके देगा। सेम वही हो रहा है, आखिरी के हर मैच एक एक दो दो ओवर बॉलिंग भी करके दे रहा है और परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा करके दे रहा है। आखिरी के मैचेस में अलामीन मियाँ को बल्लेबाजी में ओपनिंग कराया जा रहा है, प्लस दो ओवर बॉलिंग भी पूरा दिया जा रहा है। तो आपके लिए कैप वीसी के लिए सबसे अच्छे प्लेयर्स में से एक प्लेयर रह सकता है जिसका नाम है अलामीन मियाँ। उसके बाद यहाँ से एच महमूद के साथ जाऊँगा, जिसका बल्लेबाजी क्रम भले ही सेवन से नाइन नंबर के करीब है, बल्लेबाजी में बहुत नीचे आ रहे हैं, लेकिन फिर भी आपको दस, पंद्रह, बीस रन बना के देते रहे, क्योंकि बोलोगना की टीम के विकेट जरूर गिर रहे हैं यहाँ पे। और वहीं अगर मैं बॉलिंग से बात करूँ तो बॉलिंग से आपको एक से दो ओवर पूरा बॉलिंग करके दे रहा है। आखिरी के मैचेस में देख सकते हो जब इसने पहला मैच खेला वहाँ पे बॉलिंग से इसको तीन विकेट मिल गए, यहाँ पर भी इसको बॉलिंग से विकेट मिला, यहाँ पर भी इसको मिला, यहाँ पर भी इसको बॉलिंग से दो विकेट मिले हुए हैं। यानी कि बॉलिंग से काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहा है, जिसका नाम है एच महमूद। तो ये दोनों प्लेयर्स ऐसे ऑलराउंडर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स रहेंगे। उसके बाद मैं ऐसे एच अहमद के साथ जाऊँगा, हर बॉल पे छक्के चौके मारने वाला प्लेयर है। अगर ये बंदा फॉर्म में आ गया तो किसी भी टीम से निकालने लायक आपके रहेगा नहीं। स्मॉल लीग की टीम बना रही है या फिर ग्रैंड लीग की टीम बना रही है। रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा शानदार है, लेकिन रिकॉर्ड के हिसाब से इस सीजन के अंदर परफॉर्मेंस करके दे नहीं पाया है। अगर मैं हम रशीद की बात करूँ, अगर इसको प्लेइंग इलेवन में खिलाया जाएगा, अगर ये बंदा खेल रहा होगा बोलोगना की टीम को से, तो बिना कुछ सोचा अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी टीमों में ले लेना, क्योंकि अगर ये खेलेगा तो तीसरे पे बल्लेबाजी के लिए भी आएगा। और उसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इसका बॉलिंग से भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। कई सीजन ऐसे गए हुआ जहाँ पे इसने हर मैच के अंदर दो दो ओवर बॉलिंग पूरा किया हुआ है। तो आज जो है फाइनल्स का मैच है, एक्सपीरियंस लेवल इसके बाद बहुत ज़्यादा हाई लेवल का, तो हो सकता है कि आज इसको बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीज़ दे दिया जाए, हर मैच के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस करके आया हुआ है। तो अगर यहाँ से हम रशीद को खिलाया जाएगा तो मैं बिना कुछ सोचे हम रशीद को अपनी टीम में पिक करके चलने वाला हूँ। ये चीज़ के ऊपर फोकस करके चलना है। एच अहमद को निकाल करके हम रशीद को रख लूँगा। उसके बाद अगर यहाँ से एन हक को खिलाया जाएगा तो इसको भी मैं बिना कुछ सोचे लूँगा। एन हक का जो एवरेज है, जो एवरेज है वो आपको चौंतीस के करीब का देखने को मिलेगा आखिरी के नौ टी टेन मैचेस का, जो इसने इस सीरीज से पहले खेल रखा था। इस सीजन के अंदर उतना अच्छा परफॉर्मेंस क्यों नहीं करके दे पाए, इसका जवाब आपको कोई भी दे नहीं सकता। बाकी एन हक हो गया और एच अहमद हो गया, ये दोनों का रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा शानदार है बल्लेबाजी से। तो ये दोनों प्लेयर्स में से कभी भी कोई भी आपको सत्तर अस्सी रन भी बना करके दे सकता है, ये चीज़ के ऊपर फोकस करके चलना। तो एम रशीद और एन हक में से जो भी आपको प्लेइंग इलेवन में दिख जाए, मिनिमम आपको छः छः सात सात जीएल की टीम में रखना ही रखना है। ये दोनों काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेयर है इसके बढ़ते तो एच अहमद के हिसाब से बात करें बल्लेबाजी ऑप्शन और ऑलराउंडिंग ऑप्शन राजीव मियाँ, जो कि इस समय वेनेजिया की टीम से इस समय कैप बना हुआ है।
और अपनी टीम के लिए कैप करने के साथ साथ आपको बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा करके देगा। अब बल्लेबाजी में भी आपको सेवन नंबर पे दिख जाएगा। अपनी कैप्टनसी के अंदर सभी लोग अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं और इस समय इसका भी परफॉर्मेंस आपको हर मैच के अंदर इसी तरीके का देखने को मिल रहा है। उसके बाद यो गुज्जर के साथ जाऊँगा जो कि बल्लेबाज में ओपनिंग भी कर रहा है, प्लस बॉलिंग से भी दो ओवर पूरा कर रहा है। पूरे सीजन में बोलोगना की टीम का सबसे बेहतरीन प्लेयर में से एक है, एक सौ उनचास, चौंतीस, one sixty three, one thirteen और उसके बाद यहाँ पे 104, एक सौ उनतीस पॉइंट्स और उसके बाद एक सौ तीस पॉइंट्स, यानी कि हर मैच का अच्छा परफॉर्मेंस करके आया हुआ है। तो बिना कुछ सोचा आप वन के बाद फार्मूला स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी जगह किसके साथ चले जाना। उसके बाद यहाँ से चीमा की बात करो, अगर इसको अगर इसको प्लेइंग इलेवन में मौका मिल जाए तो बिना कुछ सोचे अपनी स्मॉल लीग ग्रैंड लीग सभी टीमों में ले लेना। अगर ये खेलेगा तो बल्लेबाज में भी सिक्स नंबर पे आ जाएगा, बॉलिंग से भी तो ओवर पूरा करेगा। लेकिन आखिरी मैच में इसको खिलाया नहीं गया और जब भी इसने खेला हुआ है वहाँ पे इसने अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया हुआ है। इस टीम का सबसे मेन बॉलर्स में से एक, एक है। आज फाइनल का मैचेस होने वाले तो मुझे लगता है शायद प्लेइंग इलेवन में मौका मिले तो फिर मैं इसको टीम में ज़रूर लूँगा, ये चीज़ याद रखना। उसके बाद बता दूं यहाँ से मान लो कि एच चीमा खेल रहा हो या फिर बल्लेबाजी ऑप्शन है एन हक खेल रहा हो या फिर बल्लेबाजी ऑप्शन है एम रशीद खेल रहा हो, तो ये सब खेल रहे होंगे तो मेरी टीम एंड कॉम्बिनेशन में चेंजेस ज़रूर होंगे, जो कि मुझे खुद भी टॉस होने के बाद मालूम चलेगा। तो टॉस होने का लाइनअप आने का जो भी मेरी टीम एंड कॉम्बिनेशन में चेंजेस होंगे वो सबके बाद मैं अपनी जो भी फायर टीम होगी, जिस टीम से आप खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाने वाला वो टीम मैं अपने Telegram Channel को आपको सबसे पहले शेयर कर दूंगा। हमारे Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन देखने मिल जाएगा, जब अभी कभी वहाँ से ज्वाइन हो जाए वहीं पे मैं अपनी फायर टीम आपको सबसे पहले शेयर करूंगा। Telegram Channel के बाद फिफ्टी थाउजेंड से लोग फ्री में ज्वाइन है, वहाँ पर मैं अपने ग्यारह प्लेयर्स पूरे कैमरास का सभी चीज़ टॉस हो जाने का लाइनअप आ जाने का सबसे पहले शेयर कर देता हूँ, वो भी एकदम फ्री में। Telegram Channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स है सबसे पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा, ना मिले तो कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी रिप्लाई आपको मिल जाएगा। बात करें यहाँ से ऑलराउंडर का ऑप्शन है तो मैं सबसे पहले यहाँ से कहूँगा ए यहाँ से सजीदुल्लाह के साथ जाने की सोच रहा हूँ। आखिरी मैच इसने दो ओवर बॉलिंग पूरा करके दो विकेट भी मिले हुए हैं। उससे पहले वाले मैच में भी इसने प्लेयर से पॉइंट दिला के क्या हुआ है, उससे पहले खिलाया नहीं गया था, जब भी खिलाया गया अच्छी बॉलिंग करके दिया हुआ है। अंकुश कुमार की बात करो, आखिरी मैच में इसका बल्लेबाजी क्रम भी तीसरे नंबर पे था, प्लस इसने दो ओवर बॉलिंग भी पूरा करके दिया हुआ है। तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों चीज़ करके दिया हुआ है पहले ही मैच के अंदर। तो एक बार फिर से मैं इसको अभी पिक करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक ऐसा प्लेयर जो कि कभी भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। एम ई हुसैन की बात करो, आपको दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देगा, बल्लेबाजी में आपको आठवें नंबर करीब नजर आएगा। एज अ बॉलर आपके लिए एक अच्छा प्लेयर बन सकते हैं, इसको आप अपनी दो से तीन जीएल की टीम में यूज़ कर लेना, आपको प्लेयर सही पॉइंट दिला करके जा सकता है। एक रिस्की पिक आपके लिए जीएल के लिए बन सकता है। बात करें यहाँ से बॉलिंग ऑप्शन है तो नंबर वन पिक एफ यहाँ से नजर होगा कि अबुल रहेगा, जो कि बोलोगना की टीम को कई मैचेस में कैप्टनसी कर रहा है। उसके बाद यहाँ से हम अदनान रहेंगे। ये तीनों बॉलर्स के साथ जाऊँगा, तीनों आपको दो दो ओवर बॉलिंग पूरा करके देंगे और तीनों ही बॉलर्स आपको इकोनॉमिकल बॉलर देखने को मिलेंगे। तीनों ही बॉलर्स उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं, लेकिन हाँ अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। आर चौकीदार मुझे कोई ज़्यादा खास पसंद नहीं है, बॉलिंग से कोई अच्छा परफॉर्मेंस करके दे नहीं पा रहा, बाकी यहाँ से कोई भी ज़्यादा अच्छा प्लेयर है नहीं। आकाशदीप को बॉलिंग मिल नहीं रहा है, बल्लेबाजी से कई बार दस पंद्रह रन बना के दे दे रहा है, बल्लेबाजी क्रम आपको नौवें नंबर पे देखने को मिलेगा। यही रीज़न है कि यहाँ पे मैं कोई रिस्क नहीं लेने वाला। बात कर लेते हैं अपने कैप वीसी के बारे में उससे पहले बता दूँ, आखिरी के छः सात महीनों से मैं अपना पूरा पैसा जो है सिर्फ़ और इलेवन चैलेंजर्स आपको लगा रहा हूँ। यहाँ पर आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज़्यादा लोअर फ़ीस देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप मेरे कहने पर एक बार अपने हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करके देखो, बिना हरी आपके सौ रुपये बचा लोगे, सिर्फ़ और सिर्फ़ फैंसी फ़ीस करो दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करोगे तो बिना हरी आपको एक हज़ार रुपये बचा लोगे, सिर्फ़ और सिर्फ़ फैंसी फ़ीस करो उसके भी ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट के बीच बोनस के भी पैसे को यूज़ करने मिलेगा। सारे कौन इसके ऊपर इलेवन चैलेंजेस आपका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। आज तक का मेरे लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन में से एक है इलेवन चैलेंजेस आपका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। जो अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। इस मैच के अंदर मैं भी अपने पूरे पैसे जो इलेवन चैलेंजेस पे लगाने वाला हूँ। तो जाओ अभी कभी आप भी डाउनलोड करके मेरे साथ खेलना शुरू कर लो। मैं अभी मैं के यू गुज्जर के साथ, वाइस के राजीव मियाँ के साथ जा रहा हूँ। बाकी इसके अलावा आपके लिए और भी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं, जैसे कि आपके लिए यहाँ से लामीन मियाँ बन सकता है, उसके बाद और भी प्लेयर्स बन सकते हैं, जैसे कि आपके लिए यहाँ से अंकुश कुमार भी बन सकता है। उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया, जिसका आप नाम भी नहीं जानते हो। कोई वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो सोने का लाइन अप आने का था हमारी फाइव टीम से वो टेलीग्राम सर एक बार ज्वाइन हो जाना। टेलीग्राम सर का लिंक आपका डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में अक्सर सबसे पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आपको इलेवन चैलेंजेस या फिर कुबेरा ऐप से लेकर के फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम आए तो बिना कुछ सोचे हमारे इंस्टाग्राम पे एक मैसेज कर देना। हमारे इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन देखने को मिल जाएगा। एक घंटे के आपका जो भी प्रॉब्लम होगा उसका सॉल्यूशन करके दे दूँगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक ले जय हिंद। जब दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।